अलो फ्रेंड्स वेलकम अबर यूट्यूब चैनल फ्रेंड्स आज की वीडियो बहुत खास है आज हम आपको बताएंगे मार्केट में कौन-कौन से बेस्ट 5.1 होम टेटर चल रहे हैं 2019 में जैसा कि आपको हमने इससे पहले बेस्ट साउंड बार सिस्टम पे भी वीडियो द इन में से अगर कोई साभी मॉडल पर्चेस करना होगा तो डिस्क्रिप्शन में मैं पर्चेस लिंक भी दे दूँगा अगर आपको इन में से कोई साभी मॉडल पर्चेस करना होगा तो प्लीज आप हमारे चैनल से ही पर्चेस करिएगा ताकि हमें उससे थोड़ी सी सो वक्त जादा ना गवातो है अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो लेट्स बीकेन। दोस्तो अगर आपका बजट 4000 से 5000 तक का है तो आप Logitech का Z607 5.1 Home Trader System परचेस कर सकते हैं। ये आपके लिए काफी बेस्ट रहेगा। अब कुछ टाइम पहले ही इसका वीडियो आपको दे दिया है अगर आपने नहीं देखा होगा तो आप देख लीजेगा। उस पर हमने इसके बारे में पूरे डेटेल पे बात करी है और दोस्तो खास बात इस सिस्टम पर हमें ये मिलती है। जिस पर हमें 5.1 चैनल की connectivity का option मिल जाता है, अगर आपके पास एक बड़िया DVD player है, जिस पर 5.1 connectivity का option है, तो आपके लिए काफी best रहेगा, आपको बड़िया sound experience इस पे मिलेगा, एंड हमें सारी latest connectivity भी इस पे मिल जाती है, आउक्स, USB, Bluetooth, एंड हमें FM भी इस पे मिल जाता है, एंड दोस्तों इसका जो total power output है, वो 80 watts RMS का है, तो ये option आपके लिए काफी best रहेगा, एंड अभी इसका जो current price चल रहा है, वो है 4,700 रूपीज, दोस्तों अगर आपका budget 6,000 तक का है, तो आप FND F3800X 5.1 Home Trader System को purchase कर सकते हैं, इस पर हमें 5 satellite speakers मिलते हैं, एंड सारे satellite speakers पे 3 इंच के full range के drivers हमें मिल जाते हैं, एंड sound quality इसकी बड़ी superb है, 5.25 इंच का हमें इस पर base driver मिलता है, तो base भी जो है इस system की बहुत गजब की है, हमने इसका sound test video and unboxing video डाली है, आपने देखनी होगी तो देख लीजेगा, एंड जो दोस्तों हमें satellite speakers मिलते हैं, वो 10-10 watts RMS के मिलते हैं, एंड इसका जो subwoofer है, वो 30 watts RMS का है, एंड special बात इसमें ये है, इस पर भी हमें 5.1 channel की connectivity का option मिल जाता है, अगर आपके पास DVD player है, तो आपके लिए ये best रहेगा, इस पर भी हमें Bluetooth 4.0 version का support मिल जाता है, एंड इसका जो total power output है, वो 80 watts RMS का है, एंड अभी इस model का जो current price है, वो 6,500 उपीज है, हमें इस पर USB and SD card reader भी मिल जाता है, साथ पर इस पर हमें FM radio भी मिल जाता है, जो की PLL technology को support करता है, और दोस्तों, फ्रिंट पर हमें इस पर multi color LED lights भी मिल जाती है, जो इसके design है वो बहुत attractive मिलता है, तो दोस्तों, हमने इसे पूरा test करा है, आप इस budget में इसे आराम से purchase कर सकते हैं, दोस्तों, अगर आपका budget 8,000 से लेके 10,000 तक का है, तो आप Philips SPA 8000B को purchase कर सकते हैं, ये आपके लिए काफी best option रहेगा, इस पर हमें 120 watts RMS का sound output मिलता है, 8 inch का subwoofer मिलता है, और इस पर हमें सारी latest connectivity भी मिल जाती है, जैसे कि Bluetooth, USB, SD card and FM, ये सारी connectivity हमें इस पर मिलती है, और इस पर हमें 5.1 channel की connectivity भी मिल जाती है, और sound quality के हिसाब से भी ये काफी बढ़िया है, बढ़िया sound output हमें इस पर मिलता है, और deep bass भी हमें मिलता है, तो bass lovers के लिए भी ये काफी बढ़िया option हो सकता है, तो अगर आपका 8,000 से लेके 10,000 तक का budget है, तो ये आपके लिए काफी बढ़िया option रहेगा, दोस्तों अगर आपको jabronix brand की system जादा पसंद है, तो आपको इस budget में jabronix की तरफ से भी काफी तगड़ा 5.1 home theater system मिलता है, सबसे पहले मैं आपको इसका model number बता देता हूँ, इसका model number है jabronix jabmonic, एड इसका अभी current price है वो है 10,079 रूपीज, हमने इसका भी वीडियो डाला है, अगर आपको देखना होगा तो आप देख लीजेगा, मैं description में link देदूँगा, और हमने इसका sound test भी डाला हुआ है, दोस्तों इसमें भी खास बात है, यह है कि हमें इस पे 5.1 channel की connectivity का option मिल जाता है, और इसका जो total power output है, वो है 140 watts RMS का, 70 watts RMS का इसका subwoofer है, जो कि बहुत powerful base produce करता है, हमने इसे पूरा test कर रहे है, आप इस model को भी purchase कर सकते हैं, और इस पर हमें सारे latest features मिल जाते हैं, जैसे कि Bluetooth, USB, FM, SD, AUX, LED display मिलता है, और हम speakers को wall mount भी कर सकते हैं, बहुत best deal है, अगर आप jabronics के system आपको ज़्यादा पसंदे, तो आप इस model को purchase कर सकते हैं, दोस्तों, अगर आपका budget 12,000 से 15,000 तक का है, तो आपको FND का F6000X को purchase करना है, वैसे इस budget पे, सोनी की तरफ से हमें Dave TZ145 भी मिलता है, बट दोस्तों, मैं उसे recommended नहीं करूँगा, उसका एक तो sound quality उतना बढ़िया नहीं है, जितना हमें 6000X पे मिलता है, एंड उस पर हमें Bluetooth की connectivity भी नहीं मिलती है, तो इस वज़े से मैं आपको उस model को suggest नहीं करूँगा, क्यूंकि दोस्तों, सोनी का हमने Dave TZ145 का unboxing वीडियो और sound test वीडियो डाला है, तो हमने उसे पूरा test कर रहे हैं, उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, आपके लिए FNDF 6000X ज्यादा better option रहेगा, क्यूंकि हमें इस पर 5.1 की connectivity मिल जाती है, साथ में हमें इस पर optical input port भी मिलता है, तो दोस्तों, आप अपनी DVD प्लेयर या Blu-ray प्लेयर के साथ इसे connect करके, 5.1 channel का sound पा सकते हैं, जो sound quality होगी ना, वो next level आपको मिलेगी, पंची बेस मिलेगा, overall आपको sound quality में मज़ा आ जाएगा, सो मेरे हिसाब से ये काफी अच्छी डील रहेगी, हाँ इस पर Dolby Digital का वैसे हमें support नहीं मिलता है, बट अगर आपके DVD प्लेयर में है, तो आप इसमें पूरा मज़ा ले पाएंगे, दोस्तों हमें इस पर सारे latest features भी मिल जाते हैं, Bluetooth, Multicolor, LED light भी हमें front पे मिलती है, एंड हमें USB port भी इसमें मिलता है, एंड इसे हम app controller के through भी control कर सकते हैं, साथ में इसमें FM radio भी मिल जाता है, सो बहुत best deal रहेगी, एंड हमने इसकी बहुत सारी वीडियोज डाली है, unboxing डाली है, sound test डाला है, एंड battlegrounds भी डाले हुए हैं, 135 watts RMS का sound output हमें इस पे मिलता है, दोस्तों अगर आपको इस system के बारे में और detail में जानना होगा, तो जरूर से आप हमारे चैनल पर विजिट कर लीजेगा, आपको बहुत सारी वीडियोज हमारे चैनल पर मिल जाएगी, दोस्तों अब मैं आपको जो suggest कर रहा हूँ, वो बहुत ही powerful system है, अगर आपका 16,000 से 20,000 तक का budget है, तो आपको यही वाला model purchase करना है, जो कि मैं आपको आप suggest कर रहा हूँ, सबसे पहले मैं आपको इसका model नमर बता देता हूँ, Logitech Z906, अभी जो इसका current price है, वो है 19,999 रूपीज, वैसे दोस्तों price जो है वो fluctuate होते रहता है, sales के दोरान आपको यह 17,000 तक में भी मिल जाता है, अब मैं आपको इसकी खूबियां बता देता हूँ, powerful 1000 watts peak power हमें मिलती है, यानि कि इसका जो total power output है, वो है 500 watts RMS का, and 165 watts का इसका subwoofer है, दोस्तों यह THX certified speaker system है, and हमें surround sound के लिए, अलग से DVD player या Blu-ray player purchase करने की जरूरत नहीं है, इस पर हमें inbuilt ही Dolby Digital का support मिल जाता है, साथ में हमें DTS Digital Surround का भी support मिलता है, तो यह चीज इसकी काफी खास है, हम normally अपने TV किसे connect करके surround sound का मजा पा सकते हैं, दोस्तों इसे हम अपने TV के साथ, game console के साथ, and अपने computer के साथ connect करके music का मजा ले सकते हैं, अगर दोस्तों इसकी वीडियो हम जल से जल लेकर आने की पूरी कोशिस कर रहे हैं, बस अपना support आप बना के रखेगा, अगर दोस्तों आपका budget 20,000 से जा देगा है, तो आप Sony के STI-V300 को purchase कर सकते हैं, यह बहुत कमाल का 5.1 DTH home theater है, अगर आपको sound test देखना होगा, तो sound test भी डाला है, अगर हमने review video भी इसका डाला है, तो जरूर से आप देख लीजेगा, हमें इस पर 1024 watts RMS का sound output मिलता है, जो sound quality है, इसकी next level हमें मिलती है, अगर बेस भी इसका काफी बढ़िया है, तो इस पर हमें NFC and Bluetooth की wireless connectivity मिल जाती है, अगर आपका 20,000 से अबब का budget है, तो definitely आप इस model को ही purchase करिएगा, अगर दोस्तो आपका budget 28,000 तक का है, तो आप Sony के BDV-E3200 5.1 Blu-ray Home Trader को purchase कर सकते हैं, दोस्तो इसका जो total power output है, वो 1000 watts RMS का है, दोस्तो अभी जो इस model का current price चल रहा है, वो है 28,490 रुपीज, एंड इस पर हमें tutor भी मिल जाते हैं, जिससे vocal quality जो है, वो काफी clear हमें मिलती है, एंड इसकी जो sound quality है, वो हमें Indian flavor में मिलती है, clear audio plus का support मिलता है, बहुत powerful bass मिलता है, एंड बहुत loud sound है इसका, दोस्तो इस पर हमें NFC एंड Bluetooth की भी wireless connectivity मिल जाती है, दोस्तो इस model का भी हमने review video और sound test video डाला हुआ है, आप देख लीजेगा, एंड USB के थूँ हम इस पे multiple formats को playback कर पाएंगे, जैसे की AVC, SD, MP4, MKV, MPEG4, WMV, XVID, यह सारे formats को हम USB के थूँ प्लेबैक कर पाएंगे, एंड दोस्तो इस पर हमें built-in Wi-Fi का भी support मिल जाता है, तो यह भी काफी best option है, around 28,000 रुपीज, एंड दोस्तो इस budget में हमें Yamaha की तरप से भी बहुती तगड़ा 5.1 home theater system मिलता है, सबसे पहले मैं आपको इसका model अमर बता देता हूँ, Yamaha 1840, 5.1 home theater, एंड इसका जो अभी current price है, वो है 28,084 रुपीज, इस पर भी हमें 4K का support मिल जाता है, 4 HDMI input port मिलते हैं, एंड Dolby audio का भी support हमें मिल जाता है, साथ में हमें इसमें compressed music enhancer भी मिल जाता है, दोस्तो इस पर हमें virtual surround sound का support मिल जाता है, यानि कि अगर हम 5 speakers फ्रेंट पे ही रखेंगे, तो हमें surround sound का experience मिलेगा, तो अगर आपको premium brand का home theater purchase करना है, तो आप इसे आराम से purchase कर सकते हैं, काफी अच्छा 5.1 home theater system है ये, तो मैंने जितने भी 5.1 home theater आपको बताएं, ये सारे best हैं, आपका जितना budget है, उस हिसाब से आप select कर लिजेगा, सो आशा करता हूँ, ये वीडियो आपको पसंद आईए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आईए, तो प्लीज लाइक करिए, शेर करिए, हमारी चैनल को subscribe करिए, बैल आगन को प्रेस कर दिजे, थाकि नएने वीडियो के notification आपको मिल सकें, अगर अभी तक हम Instagram पर follow नहीं करा है, तो जल्दी से हम Instagram पर भी follow कर लिजेगा, मैं डिस्क्रिप्शन में Instagram के ID का लिंक दे दूँगा, सो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुडबाई,